तो यार स्वागत है आप सभी का डे फर्स्ट में। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं BUSINESS ENVIRONMENT। सुबह के आठ बज रहे हैं और तुम्हारी एक्साइटमेंट दिख रही है। अटेंडेंस फटाफट लगा दो और स्टार्ट करते हैं आज के इस टॉपिक को, जो कि हमारा BUSINESS ENVIRONMENT का बेसिक कंसेप्ट। ठीक है, एमसीक्यूज लाइन बाय लाइन बनते हैं, तो मैंने अपने नोट्स उठाए और नोट्स से मैंने तुम्हें पढ़ाने हैं, ठीक है, मतलब मुझे तुम्हें पढ़ाने हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले तुम्हें समझना होगा कि बिजनेस और एनवायरनमेंट दोनों ही अपने जगह पे अलग हैं। बिजनेस एक अलग टर्मिनोलॉजी है, एनवायरनमेंट एक अलग टर्मिनोलॉजी है। जहां तक मुझे मालूम है कि बिजनेस एक वैसी एक्टिविटी है जो कि हम करते हैं प्रॉफिट कमाने के लिए, मतलब पैसे अर्न करने के लिए, और एनवायरनमेंट सिंपली हम समझते हैं कि वो हमारे सराउंडिंग्स हो गए। इसका ये मतलब है कि बिजनेस के जो भी सराउंडिंग्स होते हैं, जो भी इन्वायरमेंट्स होते हैं, उसके बारे में हमें पढ़ना होता है BUSINESS ENVIRONMENT में, है ना। सो BUSINESS ENVIRONMENT क्या है? ये कॉम्बिनेशन है दो वर्ड्स का। कौन कौन से? बिजनेस और एनवायरनमेंट। बिजनेस का मतलब होता है वो सारे एक्टिविटीज जो कि तुम्हारे production, trade, banking, insurance, finance और अदर रिलेटेड एक्टिविटीज के कंसिडरेशन में हो, या फिर तुम कह सकते हो रिलेटेड है उससे। और एनवायरनमेंट तुम्हें मालूम है वो सारे एक्सटर्नल फोर्सेस जो कि बिजनेस के फंक्शनिंग को इफेक्ट करते हैं। अब एक चीज याद रखना, जहां भी वर्ड एनवायरनमेंट आए टोटली में तुम्हें कंसिडर करना होगा कि वो एक्सटर्नल होते हैं। वैसे होते तो हैं internal as well as external both, लेकिन यहां पे हमें कंसिडर करना है कि एक्सटर्नल है। रीजन बिहाइंड ये है कि इंटरनल हम कंट्रोल कर सकते हैं, एक्सटर्नल कहीं ना कहीं आउट ऑफ द कंट्रोल होते हैं। सो BUSINESS ENVIRONMENT का बेसिक मतलब ये होता है। कुछ बेसिक डेफिनेशंस दे रखे हैं जो कि इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन चाहो तो तुम इसे देख सकते हो। अब देखो यहाँ पे दो टर्म निकल कर आते हैं, एक स्पेसिफिक और general forces. Specific forces simply कौन कौन से आएंगे? हमारे इन्वेस्टर्स हो गए, कस्टमर्स हो गए, सप्लायर्स हो गए, ये हमारे होते हैं स्पेसिफिक फोर्सेस। वहीं बात करो जनरल फोर्सेस की, तो इसके अंदर पॉलिटिकल, लीगल, टेक्नोलॉजिकल कंडीशन, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। अब देखो यहाँ पे कोर इंपॉर्टेंट चीज तुम्हें मैं बताना चाहूंगा, मैं हाईलाइटर ले ले रहा हूं, एक मिनट वेट करो। यहाँ पे देखो जनरल फोर्सेस का जो इंपैक्ट होता है वो पूरे बिजनेस एंटरप्राइज पे होता है and thus may affect an individual firm indirectly only. वहीं बात करूं स्पेसिफिक फोर्सेस की, तो ये कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इमीडिएटली हमारे डे टू डे वर्किंग में इफेक्ट लाते हैं। इसके डे टू डे इफेक्ट में, बिजनेस के डे टू डे इफेक्ट में। तो ये सारी चीजें याद रखना। अब देखो जो BUSINESS ENVIRONMENT है हमारा वो डायनेमिक फोर्सेस है। डायनेमिक का मतलब क्या होता है कि जो चेंज होता रहे टाइम टू टाइम, मतलब आज कुछ है, कल कुछ और रहेगा, परसों कुछ और रहेगा।
कॉम्प्लेक्स है मतलब इसे समझना आसान नहीं है, थोड़ी सी कठिनाइयां तुम्हें इसमें देखने को मिलती हैं। अनसर्टेन होता है, अनसर्टेन इन द सेंस कि तुम इसे प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो कि कल क्या होगा, ये प्रिडिक्ट करना पॉसिबल नहीं है। तुम कर सकते हो कि तुम्हारे इंटर्न्स में कितने स्कोर आएंगे, तुम प्रिडिक्ट कर सकते हो? नहीं कर सकते हो। अगले तुम तीन साल कहाँ बिताने वाले हो ये तुम प्रिडिक्ट कर सकते हो? नहीं कर सकते हो यार। तो BUSINESS ENVIRONMENT जो होता है वो भी अनसर्टेन होता है, मल्टीफेस्टेड होता है। इसका मतलब तुम्हें बताना है कमेंट सेक्शन में, फटाफट जाओ कमेंट करो। फार रीचिंग इंपैक्ट, ये दोनों मतलब तुम्हें बताने होंगे, दो होमवर्क रहे। और रिलेटिव का मतलब होता है ये डिफर करता है from one region to another region. अगर ये दो मतलब तुम्हें नहीं समझ आए तो कमेंट में पूछना, मैं बता दूंगा, ठीक है, लेकिन कोशिश करना आंसर देने। अब देखो इन सबको यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है यार, हम रिवाइज कर रहे हैं, इन सबको यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। अब जैसे कि स्पेसिफिक जनरल फोर्सेस क्या होते हैं उसके बारे में यहाँ पे चर्चा की गई है, ये सारी चीज़ें तुम यहाँ पे देख रहे हो। डायनेमिक इन नेचर होते हैं जो चेंज होते रहे, अनसर्टन होते हैं, रिलेटिव होते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को याद रख लेना। अब बारी आती है कि BUSINESS ENVIRONMENT, जो हम बिजनेस के एनवायरनमेंट को अगर प्रॉपरली एनालाइज करते हैं टाइम टू टाइम तो उसके क्या फायदे हो सकते हैं सर। तुम सोच कर देखो, अपने दिमाग को इस्तेमाल करो कि तुम अपने बिजनेस के एनवायरनमेंट को, सराउंडिंग को टाइम टू टाइम एनालाइज कर रहे हो, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो भी अपॉर्चुनिटीज होंगी तुम्हारे सराउंडिंग में, फ्यूचर में जो भी अपॉर्चुनिटीज आ सकती हैं उसे तुम आइडेंटिफाई करोगे, ठीक है। फर्स्ट मूवर एडवांटेज ले पाओगे ना, दूसरे फर्म्स, दूसरे कंपटीटर्स मच्छर मार रहे होंगे तब तक, उस पर्टिकुलर टाइम में तुमने अपने एनवायरनमेंट को एनालाइज कर लिया, अब तुम्हारे पास वो अपॉर्चुनिटी है कि तुम उस पर्टिकुलर अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई करो, फर्स्ट मूवर एडवांटेज लो, तो ये हमें मदद मिलता है इससे। Helps in identifying threat, threats, मान लो कि कोई भी कंपटीटर नया आने वाला है या कोई थ्रेट आने वाला है मार्केट में, तुम पहले ही आइडेंटिफाई कर जाओगे। यूजफुल रिसोर्सेज जो होंगे उसे तुम टैप करने में तुम्हें सहायता मिलेगी, मतलब बहुत ही आसानी से तुम उसे ग्रैब कर पाओगे। प्लानिंग और पॉलिसी फॉर्मुलेशन में मदद मिलेगी, तुम्हारे अंदर वो कंपटीशन एबिलिटी आएगी और साथ ही साथ पब्लिक के नज़र में तुम्हारा अच्छा इमेज भी बनेगा। अब देखो BUSINESS ENVIRONMENT को दो पार्ट में कैटेगराइज किया गया सर, एक होता है इंटरनल एनवायरनमेंट, एक होता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। ये तो बच्चे भी जानते हैं सर। अब एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंदर दो पार्ट्स हैं, माइक्रो एनवायरनमेंट और as well as micro macro, दो अलग-अलग टाइप्स के एनवायरनमेंट्स होते हैं। तुम्हें इसके अलग-अलग नाम याद रखने हैं, मैं बताऊंगा थोड़ी देर में। इंटरनल एनवायरनमेंट के अंदर क्या-क्या आएंगे जो तुम्हारे विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन हो, ठीक है, जैसे कि value system, mission, objective, organisational structures, corporate culture, quality of human resource, labour unions, physical resource, ये सारी चीजें आती हैं तुम्हारे इंटरनल एनवायरनमेंट के अंदर, ठीक है। बात करूं एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की, तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को दो पार्ट में कैटेगराइज किया गया, एक होता है सर हमारा माइक्रो, एक होता है मैक्रो। क्या सर इसके कोई अलग-अलग नाम है? बताऊंगा, थोड़ी देर सब्र कर लो।
माइक्रो के अंदर तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन आ गए, तुम्हारे कस्टमर्स आ गए, कंपिटिटर्स आ गए, मार्केट सप्लायर्स और इंटरमीडियरीज, मतलब कुछ एक्सटेंट तक हमारा इन सब पे कंट्रोल होता है। वहीं बात करूं मैक्रो इन्वायरमेंट की, तो मैक्रो के अंदर तुम्हारे इकोनॉमी से रिलेटेड जो भी इन्वायरमेंट होंगे, political, legal, technological, global, socio culture, demographic, मतलब बड़े लेवल वाली चीज़ें यहाँ पे आती हैं। अब यहाँ पे कंपैरिजन दे रखा है इंटरनल इन्वायरमेंट एक्सटर्नल इन्वायरमेंट का, ये तुम्हारे लिए एच डब्ल्यू हो गया, देख लेना एक बार, हो सकता है कि पूछ लिया जाए। अब डिटेल में पढ़ते हैं कि सर इंटरनल इन्वायरमेंट होता क्या है। वैसे फैक्टर्स जो कि तुम्हारे फर्म के अंदर हो, इंटरनल हो, तुम्हारे बॉडी के अंदर हो, तुम्हारे घर के अंदर हो, समझ रहे हो ना, इससे ज़्यादा एग्जांपल नहीं दे सकता हूँ कि वो तुम्हारे इंटरनल इन्वायरमेंट के अंदर आएंगे। Factors existing within a business firm, ध्यान से देख लेना इस टर्म को, विद इन अ बिजनेस फर्म। और जनरली ये कैसे होते हैं, कंट्रोलेबल होते हैं, ठीक है। बात करूं एक्सटर्नल इन्वायरमेंट की, तो ये बिजनेस के सराउंडिंग्स में होंगे, आसपास, आसपास वातावरण में, जिनका इन्फ्लुएंस बिजनेस के फंक्शनिंग पे होता है मेरे भाई, ठीक है, क्लियरली याद रख लेना। अब देखो यहाँ पे एक नया चीज आता है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंदर दो पार्ट्स हैं, माइक्रो और एक है मैक्रो सर। अब इसे हम निमोनिक के फॉर्म में या फिर तुम बोल सकते हो नॉर्मल, इसे हम याद रख सकते हैं कॉस्मिक कह के। C for customer, O for organisation, S for suppliers, M for market intermediaries, I for intermediaries, sorry M for market suppliers, I for intermediaries and C for competitors. वहीं बात करूं मैं मैक्रो एनवायरनमेंट की, तो मैक्रो को तुम याद रख सकते हो पेस्टल, पेस्टल एनालिसिस पढ़ा है ना, वही है यार, और कुछ भी नहीं है ये। अब देखो इंपॉर्टेंट नाम, माइक्रो एनवायरनमेंट को सर हम ऑपरेटिंग बोलते हैं, ध्यान से नोट कर लो, माइक्रो को हम ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट भी बोलते हैं, also known as operating environment. Direct point बता रहा हूं जहां से क्वेश्चंस बनते हैं, इसे हम ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट बोलते हैं, ठीक है। कंप्राइजेस दोज फोर्सेस जिसका इमीडिएट इफेक्ट हो हमारे ऑर्गेनाइजेशन पे, जैसे कि हमारे सर सप्लायर हो गए, अगर आपने सप्लायर से अच्छा रिश्ता बनाकर नहीं रखा, उनसे टाइम टू टाइम झगड़ा करते रहो, उन्हें पैसे नहीं दे रहे हो टाइम टू टाइम, तो वो आपके सप्लाई चेन को रोक देंगे, और जब एक बार सप्लाई चेन रुक जाता है तो आपका पूरा प्रोडक्शन साइकिल रुक जाएगा आपके ऑर्गेनाइजेशन। तो ये इंपॉर्टेंट है कि सप्लायर के साथ अच्छा रिश्ता बनाओ। कस्टमर, कस्टमर हमारे गॉड होते हैं सर जी, ये तो हम बचपन से जानते आ रहे हैं, तो उनका इन्फ्लुएंस हमारे ऑर्गेनाइजेशन पे बहुत ही अच्छा खासा होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि आप अपने कस्टमर को बहुत ही हाईली सेटिस्फाइंग गुड्स प्रोवाइड करो, उनके अकॉर्डिंग गुड्स तैयार करो और चीपर क्वांटिटी पे, मतलब सॉरी चीपर प्राइस पे उन्हें दो। मार्केट इंटरमीडिएरी सर कौन से हो गए, हमारे ब्रोकर्स हो गए, एजेंट्स हो गए, ये कंपनी को मदद करते हैं कस्टमर ढूंढने में। सो ये एक इंपॉर्टेंट है हमारा एक मार्केट इंटरमीडिएरी के साथ भी है।
अब बारी आती है कंपिटिटर। कंपिटिटर तो तुम जानते ही हो कौन होते हैं, जो कि सेम प्रोडक्ट्स बनाने में लगे हुए होते हैं, ठीक है मेरे भाई। Activities of a business adjust according to the actions and the reactions of a competitor. यहाँ पे बोला गया है कस्ट-, आपका जो कंपिटिटर वो क्या कर रहा है, मतलब उसके एक्शंस रिएक्शंस उसके अकॉर्डिंग आपकी एक्टिविटीज में चेंजेस आनी चाहिए, समझ रहे हो, इस चीज का ध्यान रखना। फिर आते हैं फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज और पब्लिक। फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज में जहां से आपको फंड्स मिल रहे हो, जहां से आपके ऑर्गेनाइजेशन को फंड्स मिल रहे हो, ठीक है। पब्लिक तो तुम समझ ही गए, ये ग्रुप भी हो सकते हैं या फिर एक इंडिविजुअल भी। अब कैसे सर रॉ मटेरियल का सप्लाई होता है, इंपॉर्टेंट है? नहीं सर, इंपॉर्टेंट नहीं है। देख लो, रॉ मटेरियल लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट में जाता है सप्लायर के पास, सप्लायर मैन्युफैक्चर, मैन्युफैक्चर डिस्ट्रीब्यूटर, फिर रिटेलर, और आप और हम जैसे कस्टमर के पास अल्टीमेटली गुड्स पहुंचता है। मैक्रो इन्वायरमेंट को जनरल और रिमोट इन्वायरमेंट भी बोलते हैं, यहाँ पे नाम लिख दे रहा हूँ। मैक्रो इन्वायरमेंट को जनरल स्लैश रिमोट इन्वायरमेंट भी बोलते हैं, बोलोगे तो नहीं ना, डायरेक्ट नाम बता रहा हूँ। बात कर रहे थे मैक्रो इन्वायरमेंट की, तो ये एक्सटर्नल होते हैं, अनकंट्रोलेबल फैक्टर्स होते हैं। इसके अंदर तुम्हारे इकोनॉमिक इन्वायरमेंट, सोशल इन्वायरमेंट, ये सारी चीज़ें आती हैं। इकोनॉमिक की जब मैं बात करता हूँ तो तुम्हें हमारे इकोनॉमी के जितने भी मॉनेटरी पॉलिसीज हो गए, स्टॉक मार्केट इंडाइसेस हो गए, इंटरेस्ट रेट हो गए, इन्फ्लेशन रेट हो गए, ये सारे टर्म्स आते हैं हमारे इकोनॉमिक एनवायरनमेंट के अंदर। तो ये हमारे बिजनेस पे इसका immediate as well as direct impact पड़ता है हमारे बिजनेस पे, जैसे कि rate of interest, inflation rate, disposable income में चेंजेस आ रही हों, monetary policy, stock market indices, ये सारी चीज़ें तुम्हारे इकोनॉमिक एनवायरनमेंट के अंदर आती हैं। बात करूँ अगर सोशल एनवायरनमेंट की, तो इसके अंदर तुम्हारे वेरियस सोशल फोर्सेस आएंगे, जैसे कि कस्टम्स हो गए, बिलीफ्स हो गए, एक इकोनॉमी का लिटरेसी रेट कितना है, एजुकेशन लेवल क्या है, लाइफस्टाइल स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, वैल्यूज जजमेंट क्या है, ये सारी चीज़ें आती हैं सोशल एनवायरनमेंट के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट आता है टेक्नोलॉजिकल, पॉलिटिकल और लीगल। टेक्नोलॉजिकल तुम सिंपली एक एग्जांपल याद रखो कि तुम साइंटिफिक इंप्रूवमेंट कर रहे हो। फॉर एग्जांपल तुम लेबर इंटेंसिव टेक्निक से तुम कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक पे मूव कर रहे हो मेरे भाई, तो ये किसका एग्जाम्पल होगा सर? टेक्नोलॉजी। मतलब तुम्हारे टेक्नोलॉजी में चेंजेस आ रही हैं, ठीक है। पहले हम यूज किया करते थे वो तीन रुपए वाला पेन, लिखो और फेंको। आज मैं यूज कर रहा हूँ पेन टैब वाला पेन। हाँ, दोनों अभी भी, वो अभी भी यूज में है, लेकिन उस पेन से हम यहाँ पे इस्तेमाल नहीं ना कर सकते। वीडियो बनाने के बहुत सारे तरीके होते हैं। एक प्रेजेंटेशन के थ्रू तैयार किया जा रहा है, एक होता है कि नोटबुक में पूरा पेन से लिखो, उसका फोटो क्लिक करो, फिर लगाओ, ये होता है। एक होता है लैपटॉप पे बैठ के तैयार करो और इस पेन से एनोटेट करो। तो यार टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट हुई।
वैसे ही जब तुम लेबर इंटेंसिव टेक्निक से कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक पे मूव करते हो तो वो भी टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट है। तो ये चीज़ याद रखना। पॉलिटिकल एनवायरनमेंट मतलब आपके भारत जैसे कंट्री में, जस्ट एग्जाम्पल मेरे भाई, किसी भी कंट्री के एग्जाम्पल ले सकते हो, किसी भी स्टेट के एग्जाम्पल ले सकते हो, उस पर्टिकुलर स्टेट में पॉलिटिकल कंडीशंस कैसी हैं वो डिनोट करेगा आपके पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को, ठीक है। जैसे कि बैड लॉज, ऑर्डर सिचुएशंस में ब्रिंग अनसर्टेनिटी, ठीक है। अब यहाँ पे लीगल एनवायरनमेंट की बात करूँ तो इसके अंदर वेरियस लॉज आएंगे, लेजिस्लेशंस आएंगे जो कि गवर्नमेंट के द्वारा पास की जाएंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर्स हो गए, for example advertisement of alcoholic beverage, alcoholic product के प्रचार प्रसार पे कहीं ना कहीं प्रोहिबिशंस हैं, रेस्ट्रिक्शंस हैं, तो ये लीगल एनवायरनमेंट के अंदर आती हैं। ये हमारा रहा पेस्टल एनालिसिस, याद रख लेना सर, जस्ट हमें फुल फॉर्म याद रखना है और कुछ नहीं याद रखना है। P for political, E for economic, S for social, T for technological, E for environmental और एल फॉर लीगल। तो ये सारी चीज़ें याद रख लें। अब बारी आती है स्वॉट एनालिसिस की। स्वॉट एनालिसिस भी एक इंपॉर्टेंट टर्म है। S stands for strength, W stand for weakness, O opportunity और T stands for threats. Simply एक बिजनेस को स्वॉट एनालिसिस टाइम टू टाइम करना पड़ता है, उसे देखना पड़ता है उसकी स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, अपॉर्चुनिटीज क्या है और थ्रेट्स क्या है। तो ये चारों चीज इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। स्वॉट एनालिसिस के बारे में यहाँ पे कुछ और भी डिटेल्स दी गई हैं, तुम चाहो तो इसे एक बार कंसिडर कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे स्वॉट एनालिसिस, हमने जो पढ़ा स्वॉट एनालिसिस, इसमें स्ट्रेंथ और अपॉर्चुनिटी, सॉरी स्ट्रेंथ और वीकनेस, ये जो दो टर्म्स हैं ये आएंगे हमारे माइक्रो एनवायरनमेंट के अंदर। माइक्रो समझ रहे हो क्या है, ये दोबारा समझाऊं। और ये जो दो वर्ड्स हैं अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स, ये मैक्रो में आएंगे। अब देखो कुछ टाइप के इकोनॉमिक सिस्टम्स होते हैं, जैसे कि कैपिटलिज्म हो गए, सोशलिज्म हो गए, मिक्स्ड इकोनॉमी हो गए। कैपिटलिज्म मार्केट इकोनॉमी होता है सर, सोशलिज्म कमांड इकोनॉमी होता है, ठीक है। अब इसके बीच में डिफरेंसेस दे रखे हैं। प्लान्ड इकोनॉमी, इसमें सारे इकोनॉमिक एक्टिविटीज गवर्नमेंट के द्वारा डिसाइड किए जाएंगे। कैपिटलिज्म में गवर्नमेंट का रोल नहीं होता है। मिक्स्ड इकोनॉमी में क्या होगा सर, यहाँ पे गवर्नमेंट लॉज बनाएंगी एंड रेगुलेट करेंगी। Freedom of choice, planned economy में कोई भी फ्रीडम ऑफ चॉइस नहीं देखने को मिलता है। वहीं कैपिटलिज्म में कंज्यूमर के पास और साथ ही साथ प्रोड्यूसर के पास फ्रीडम होता है उनके चॉइस में। मिक्स्ड इकोनॉमी में लिमिटेड फ्रीडम ऑफ चॉइस होता है। ओनरशिप ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज की अगर मैं बात करूं तो जो हमारा प्लान्ड इकोनॉमी है, यहाँ पे स्टेट या फिर पब्लिक सेक्टर, मतलब अल्टीमेटली गवर्नमेंट के हाथ में होता है यहाँ पे ओनरशिप।
कैपिटलिज्म में प्राइवेट सेक्टर के पास, मिक्स्ड इकोनॉमी में दोनों ही public as well as private sector both. समझ रहे हो मेरी बात को? प्राइस डिटर्मिनेशन क्या हुआ, यहाँ पे प्लान्ड इकोनॉमी में गवर्नमेंट प्राइस सेट करेगी और यहाँ पे प्राइस मैकेनिज्म होता है एक, समझ रहे हो, price mechanism, demand supply forces हो गए, और यहाँ पे प्राइस मैकेनिज्म सिस्टम गवर्नमेंट के द्वारा रेगुलेट किए जाएँगे, इंपॉर्टेंट है। अब और भी कुछ डिफरेंसेस दे रखे हैं, देख लेना एक बार। अब बारी आती है फिस्कल पॉलिसी और मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में। यहाँ पे सिंपली समझो, फिस्कल पॉलिसी होता क्या है, जब गवर्नमेंट का रिवेन्यू उसके खर्चे को एक्सपेंड कर दे, मतलब एक्सीड कर दे, if the revenue exceeds expenditure, revenue ज़्यादा हो इन कंपैरिजन ऑफ एक्सपेंडिचर, तो उसे आप फिस्कल सरप्लस नाम देते हो। लेकिन जब आपका खर्चा ज़्यादा होगा, एक्सपेंडिचर ज़्यादा होगी और रिवेन्यू कम होंगे, तो उस सिचुएशन में उसे हम नाम देते हैं फिस्कल डेफिसिट। मॉनेटरी पॉलिसी क्या होते हैं, इसके अंदर ये हम मनी बैंकिंग में डिटेल में पढ़ेंगे। इसके अंदर कुछ मेजर्स होते हैं, सेलेक्टिव मेजर्स हो गए, जैसे हम क्वांटिटेटिव बोलते हैं, सेलेक्टिव को क्वालिटेटिव बोलते हैं, bank rate, S L R, C R R, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। इन सबको हम डिटेल में पढ़ेंगे मनी बैंकिंग में। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे पढ़नी होती हैं। तो आज की इस वीडियो को हम यहीं एंड करेंगे। आज हमारा था डे फर्स्ट BUSINESS ENVIRONMENT का। इसमें मैंने तुम्हें बताया basic introductions to the BUSINESS ENVIRONMENT, साथ ही साथ कुछ types of economic system. First day है यार, आराम से करेंगे, स्मूथली कवर करेंगे हर एक चीज को। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take.